तो हमारे पास ये रहा question number thirteen, give the scientific names of any two organism inhabiting the human intestine. कोई भी ऐसे दो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स का नाम बताइए in terms of scientific name जिनका शेल्टर जो है वो ह्यूमन इंटेस्टाइन होता है। तो ऐसे यहाँ पे दो ऑर्गेनिजम्स दे रखे हैं। वन है एक्सक्रीशिया कोलाई, जिसे हम ई कोलाई भी कहते हैं, और दूसरा है एंटेरोकोकस फेकलिस। ये दोनों ही हमारे मेटाबॉलिक रिएक्शन में बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होते हैं। अब इसमें एक बात और समझने वाली है कि एक्सक्रीशिया कोलाई जो है वो हमारे ह्यूमन के इंटेस्टाइन में रहता है और हमें हेल्पफुल होता है हमारे डाइजेशन प्रोसेस में। तो बदले में जो ह्यूमन है इसको शेल्टर भी प्रोवाइड करता है और एक साइट प्रोवाइड करता है जहाँ पर ये अपना रिप्रोडक्शन कर सकते हैं। तो यहाँ पर अगर हम देखें कि जो एक्सक्रीशिया कोलाई है और जो ह्यूमन है वो दोनों ही एक दूसरे पर इंटरडिपेंडेंट है। यहाँ पर जो रिलेशन, जो इंटरेक्शन हो रहा है इन दोनों स्पीशीज़ का, वो होगा म्यूचुअलिज्म, जिसमें कि दोनों ही स्पीशीज़ को फ़ायदा हो रहा है। तो अगर एक बात और यहाँ पे समझ ले हम कि साइंटिफिक नेम का लिखने का तरीका हमें आना चाहिए। जैसे कि एस्क्रीशिया कोलाई, इसमें जो एस्क्रीशिया है वो एक स्पीशीज़ नेम है और जो कोलाई है वो एक जेनेरिक नेम है। तो स्पीशीज़ नेम हमेशा ही जेनेरिक नेम से पहले आता है और जब अगर हम इसे हाथ से लिखें तो इसका पहला लेटर हमेशा कैपिटल होता है, जैसे कि यहाँ पे ई कैपिटल है। और जो इसका जीनस का जो पहला लेटर होगा वो हमेशा स्मॉल आएगा, जैसे यहाँ पे कोलाई है। तो हम देखते हैं कि अगर हम इसको हैंड रिटन लिख रहे हैं तो इसी तरीके से लिखेंगे, लेकिन उसे सेपरेटली हम अंडरलाइन भी करेंगे। फिर उसके बाद अगर हम इसे टाइप कर रहे हैं तो must be in italics, because scientific name should be typed in italics and should be written separately when we are handwriting it.